पवन और खेसारी के झगड़े में किसे हुआ नुकसान और किसने बाजी मारी, इसके लिए आपको हमारा ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। कल के पटना वाले शो में खेसारी लाल यादव को पवन सिंह ने बहुत कुछ कहा। हाँ, ये बात और है कि पवन सिंह ने वहाँ खेसारी का नाम नहीं लिया, लेकिन ये सभी समझ गए कि पवन सिंह कह किसे रहे हैं। और सुबह खेसारी लाल यादव आए लाइव और वो अपने गाने रोमांटिक राजा के ट्रीज़र के लिए लाइव आने वाले थे, लेकिन वो लाइव आए, पवन सिंह ने जो कुछ कहा था उसे यूँ कह लें उसका जवाब देने के लिए। पवन सिंह पर बहुत सारे इल्ज़ाम खेसारी ने लगाए और आज उनका ट्रीज़र रिलीज़ हुआ है रोमांटिक राजा। वहीं दूसरी तरफ पवन का सॉन्ग रिलीज़ हुआ है ज़िंदगी, जिस पर आपको बता दें कि ये गाना जो ज़िंदगी है पवन सिंह का, वो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा रोमांटिक सॉन्ग है। अगर आप आंख बंद करके उसे सुने तो शायद उसमें खो जाएंगे। लेकिन एक भारी नुकसान हुआ है वायरल भोजपुरी को और पवन सिंह को, क्योंकि ये सॉन्ग इतना बेहतरीन होते हुए अभी भी साढ़े पाँच लाख के व्यूज़ पे है छः घंटे में। और वहीं खेसारी लाल यादव का रोमांटिक राजा का ट्रीज़र ट्रेंड कर रहा है थर्टी नाइन पोजीशन पे। अब हमें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है किसे लॉस हुआ है, किसे फ़ायदा हुआ है। यहाँ ये समझ लीजिए कि भोजपुरी बहुत आगे जा रही है। अगर फैंस इस लड़ाई में रह गए तो कुछ नहीं हासिल होगा। भोजपुरी से अच्छे काम फिर से चले जाएंगे। गलतियां किससे नहीं होती। हर एक स्टार, फिर वो चाहे बॉलीवुड का हो, हॉलीवुड का हो या फिर साउथ की इंडस्ट्री का हो, खेमे में बटा ही होता है और हर जगह खेमा होता ही है। लेकिन अगर अच्छे कामों को अप्रिशिएट किया जाता है उस इंडस्ट्री में, तभी वो इंडस्ट्री इतनी ग्रेसफुल आगे बढ़ती है। तो भोजपुरी इंडस्ट्री को इस वक्त ये सारे विवाद भूल जाने चाहिए और सिर्फ पवन के फैंस को या फिर खेसारी के फैंस को ध्यान देना चाहिए कि कितनी बेहतरीन चीज़ आपके समक्ष किस रूप में आ रही है, उसे एक्सेप्ट कीजिए। हमारी लोगों से यही अपील है, जो हुआ उसे भूलिए, आगे की तरफ बढ़िए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए।
ढेर सारा आशीर्वाद देहब। ये चैनल के आप लोग सब्सक्राइब करी जा।